वेलकम बैक सुदेंट्स वेलकम टू माई चैनल लाइफ सेंस बायोजी बाइज प्रसाद आज का टॉपिक है कैंसर एंड टाइपस आफ कैंसर माई चैनल को सिस्क्राइब करें बैल आकन दबरें तक कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहा है सो कैंसर प्रणने से पहले देखते हैं कि नॉर्मल सेल्स काम कैसे करते हैं नॉर्मल सेल्स की एक प्रोपर्टी होती है वह प्रोपर्टी को बोलते हैं हम कॉंटेक्ट इनिपिशन सब्सक्रों एक पैट्रिप्लेट है इसमें कुछ इसमें नूट्रियन मीडियम है और इसमें कुछ सेल्स रख है अनिमेल सेल्स अगर हम इसको उपर से देखे तो इस तरह देखेगा अभी जो एनिमल सेल्स है नूट्रियन यूज़ करके देविल डिवाइड तक अब तक डिवाइड करेंगे जब तक इस सारा लेयर अक्यूपन हो जाएं एक से दो सेल्स बनेंगे दो से चार बनेंगे अब तक है जैसी इस सारे सर्फेस अक्यूपेग कर लेगा सिंगल लेर फॉर्म करेगा तो ऐसी प्रॉपर्टी नॉर्मल सेल्की जो डिवाइड करेगा लेकिन वाप्रॉं करेगा सिंगल लेर इसको बुलते हैं contact inhibition मतलब क्या हो गया एक ऐसा regulatory mechanism है जो cell को control growth में रखता है ताकि हो एक ही लिए reform करें उसको बोलते हैं contact inhibition इसका मतलब क्या जब एक cell दुसरे को touch करेगा तो it will stop cell division so एक time ऐसा आगा जब एक पूरे cell एक ऐसा stage पर पहुचेंगे जब जितने cell मर रहा है उतने cell ही बनेंगे वो stage को बोलते है confluencer rigid इसका मतलब क्या होगा जितना cell का death rate है उतना ही cell का verge rate होगा अब ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि जो cell है जो cell है उसका जो division होगा वह एक क्या है controlled process है वो process क्यों control कर रहा है एक gene उसको गोलते हैं हम tumor suppressing gene उसका एक example है P53 अब एक gene करता है cell division को regulate करता है मतलब कब stop करना है या फिर कब start करना है अगर एक gene का expression ना हो तो जो cell है उसका uncontrolled division होगा जब कोई एक cell uncontrolled division में जा रहा है तो cell को बलेंगे हम abnormal cell और होता है वो cancerous cell अब जो cancerous cell बना वो जो property है contact inhibition के उल्विस करेगा है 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 मतलब जब नॉर्मल सेल था तो इसको फॉर्म करना चीदर मॉनो लेयर लेट से दे हमारा मॉनो लेयर है इसके बाद सेल लुजन स्टॉप हो जाएगा कि यहां पर क्या था contact inhibition लेकिन जब cancerous cell बनेगा और क्या है हमारा cancerous cell बनेगा क्या है हमारा cancerous cell बनेगा क्या है is characterized by uncontrolled cell multiplication so इसे बोलते हम cancer so जो cancer है उसको बोल सकते हम it is a complex group of diseases that can affect many different body cells and tissues अब जो एक answer है it leads to formation of mass of cells known as neoplasm और tumor so क्या बोलेंगे इसको neoplasm या फिर tumor so ये tumor अब हामफुल क्यों है now why cancer is something जैसे ही tumor फमोगा it compete with other normal cell for nutrient लेकिन या पर क्या हो रहे है जो हमरे abnormal cell है उसका growth rate काफी speed है ultimately क्या होगा है जो हमरे normal cell है suffers and it may die now depending upon depending upon depending upon origin of cancer in tissue there are three main types of cancer first is first is carcinomas mass जो carcinomas है जो होते है epithelial tissue पर जो होते है ectodermal in origin जो होते है ectodermal जो हमारे तिश्यों को cover करता है या फिर line करता है जैसे कि skin cancer breast cancer lung cancer lung cancer cancer of stomach pancreas etc जैसे generally 85% जो cancer होता है वो carcinoma होता है second type है sarcomas कि सारकोमास कि यह होते हैं ऐसे टिश्यू में जो डिरेवड हुए है मेजोडम से और काफी रार कैंसर होता है चेनरली वन परसन आफ टोटल कैंसर में आते हैं जैसे कि एक्जामपल बोन ट्यूमर मुसल ट्यूमर लिम्फ नॉड एक्सेटरा जो थार्ड काटेगरी है यह लुकेमिया मुद्वार कैंसर आफ अ कंसर आफ प्लॉड अ कंसर आफ तैपस आफ शेलिंग प्लॉड इसका जो ओरीजिन है टेट इस बोल्ड मेरो बोल्ड मेरो चैंसर अगर बोल्ड मेरो चैंसर है तो लिक्विमिया के चैंसर बढ़ जाते हैं ये थे हमारे तो मीज़े काटेगरी से cancer के है Other types of cancers जैसे एक फर एक्वरेग्सम्पल Melanoma तर या सैसर और जैसर अब पिगमें केल्ड शल्स जैसर अंब क्यमेंट सम्स्वाई आफ़ उप्गमें second is adenoma cancer of glands number three myoma cancer of muscle tissue lymphoma cancer of lymphatic cells glioma cancer of glial cells in cns अब अपकोई चीजात रखने है glial cells in cns जो glial cells है एक टाइब का macrophage है brain cancer नहीं होता है क्यों क्यों बने होता है nerve cells है और nerve cells कभी divide नहीं होता है तो उसमें cancer नहीं होगा clear है study of cancer is known as oncology and the person who studies cancer and the person who studies or deal with cancer they are known as oncologist oncologist now if we classify cancer tumor they are categorized into two main parts first is a banning tumor tumor second is malignant tumor banning tumor it is localized and male and malignant cancer it is not localized the cells of this cancer can invade other normal cells via blood and this process is known as metastasis and if you have a video present then like and share and share and share you can you do you can do you